नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel commerce school पर। और आज फिर से हम हाजिर है एक न्यू mcq सीरीज के साथ। इससे पहले हम 25 mcq कर चुके हैं और ये आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट mcq है। ये सारे के सारे जो mcq मैं आप लोगों को करा रही हूँ ये प्रीवियस ईयर आपके आ रखे हैं किसी ना किसी एग्जाम में, चाहे आपका KVS का है, NVS का है, DTPSB का है या कोई भी आपका स्टेट लेवल का PGT का एग्जाम है। तो ये mcq सीरीज आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाली है। आप कोई भी commerce का एग्जाम दोगे तो वहाँ पे आपको यहाँ से क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेंगे, क्योंकि सारे के सारे ही क्वेश्चन आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। और आज है हमारा 26 क्वेश्चन, और आप इसकी जो पहले वीडियो है 25 क्वेश्चन की वो प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हो, और या फिर आई बटन पर भी आपको यहाँ पे इसका लिंक मिल जाएगा। तो देखिए क्वेश्चन हमारा 26, in financial accounting ledger posting is process of. Financial accounting की अगर हम बात करते हैं तो लेजर पोस्टिंग हमारा इज अ प्रोसेस ऑफ, तो किस चीज़ की प्रोसेस है? बेसिकली लेजर पोस्टिंग हम क्यों करते हैं, लेजर पोस्टिंग का मतलब क्या है? जैसे कि मैंने आपको शुरू में ही बताया है, पहले भी मैंने आपको बताया है कि आपको जो फाइनेंशियल अकाउंटिंग की जो प्रोसेस है उसके स्टेप आपको याद होने चाहिए और उन स्टेप में से आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है। और उसकी मैंने आपको शॉर्टकट, शॉर्ट जो ट्रिक है वो भी मैंने आपको बता रखी है, क्या I M R C S A C. तो ये जो शॉर्ट ट्रिक है आपकी, ये जो बेसिकली मैंने यहाँ पे जो कोड वर्ड लिखा है ये किसके लिए है? आपका फाइनेंशियल अकाउंटिंग की प्रोसेस के लिए। तो I M R C, I means identification, M means measurement, R means recording, C means classifying. तो अब देखिए रिकॉर्डिंग हम किस में करते हैं? जर्नल के अंदर हम रिकॉर्ड करते हैं। फिर जर्नल में रिकॉर्ड करने के बाद हम बेसिकली क्या करते हैं, वहाँ से जो एंट्रीज है उसको हमें लेजर में हम उसकी पोस्टिंग करते हैं। लेजर में पोस्टिंग करने का मतलब क्या है कि बेसिकली हम क्लासीफाई करते हैं, जिस नेचर की आपकी ट्रांजेक्शन होगी उसको उस नेचर के अकाउंट में हम डाल देंगे। जैसे कि परचेज से रिलेटेड भी जितनी भी ट्रांजेक्शन होगी वो परचेज अकाउंट के अंदर चली जाएगी। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ledger posting is a process of the, ledger posting किस चीज़ की प्रोसेस है? क्लासीफाई करना। तो option B is the right answer. आप खुद भी आंसर देना और फिर चेक करना और कमेंट सेक्शन में बताना कि 25 में से आपके कितने राइट है। ठीक है, तो देखिए ये यहाँ पे जो फिर आपके चार ऑप्शन गिवन है, ये आपकी जो फाइनेंशियल अकाउंटिंग जो अकाउंटिंग की प्रोसेस है उसी के आपके स्टेप गिवन है। तो अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, आंसर हो जाएगा आपका बी राइट आंसर। नेक्स्ट आपका question number 27, basic objective of cost accounting is. तो जो कॉस्ट अकाउंटिंग है भाई, हम कॉस्ट अकाउंटिंग क्यों करते हैं, इसका जो मेन है, जो बेसिक ऑब्जेक्टिव क्या है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी कॉस्ट असर्टनमेंट। ठीक है, भी कॉस्ट को डिटरमाइन करने के लिए, कॉस्ट निकालने के लिए ही हमारा, हम क्या करते हैं, कॉस्ट अकाउंटिंग। तो बेसिक ऑब्जेक्टिव हमारा क्या हुआ, ऑप्शन सी हो जाएगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 28। 28 देखिए क्या बोलता है, transferring entries from journal to ledger account is commonly known as.
जब हम क्या करते हैं, ट्रांसफ़र करते हैं एंट्रीज़ को, ठीक है, एंट्रीज़ को ट्रांसफ़र करते हैं कहाँ से, जर्नल से लेजर अकाउंट के अंदर। तो भाई ये बेसिकली आपका क्या कहलाता है, तो ये क्या कहलाएगा आपका, ऑप्शन सी हो जाएगा राइट आंसर। तो ये कहलाएगा आपका पोस्टिंग। तो इसको हम क्या बोलते हैं, पोस्टिंग, जैसे कि मैंने अभी स्टार्टिंग में ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन के अंदर आपको यही बताया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन। तो ट्वेंटी नाइन क्या बोलता है, direct cost incurred can be identified with dash. तो भाई जो डायरेक्ट कॉस्ट, जो हमारी डायरेक्ट कॉस्ट है, ठीक है, जो डायरेक्ट कॉस्ट हुई है, तो उसको हम कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं, तो इसका राइट आंसर है कि हर एक यूनिट ऑफ आउटपुट से हम क्या कर सकते हैं, उसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो बी हो जाएगा आपका right answer, each unit of output. तो आंसर क्या हुआ, direct cost incurred can be identified with each unit of the output. Output की हर एक यूनिट के साथ हम क्या कर सकते हैं, जो डायरेक्ट कॉस्ट है जो हमने की है उसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी आपका, owner equity capital can be calculated. Owner equity का मतलब क्या है, मीन्स कैपिटल है, तो कैपिटल को हम कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, तो चार ऑप्शन है। तो राइट आंसर यहाँ पे क्या होगा, देखिए वैसे भी हमें इक्वेशन पता, अकाउंटिंग इक्वेशन हमारी बेसिकली क्या है कि भाई जो एसेट है वो किसके इक्वल होता है, कैपिटल प्लस से लाइबिलिटीज़, ठीक है, कैपिटल प्लस से लाइबिलिटीज़। तो यहाँ से भी आप आराम से निकाल सकते हो कि भाई जो कैपिटल है, कैपिटल की को हम कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, लाइबिलिटी को जब हम इस साइड लेके आएंगे तो ये क्या हो जाएगा, एसेट माइनस लाइबिलिटी। तो यहाँ पे एसेट माइनस लाइबिलिटी की बात करती हूँ तो यहाँ पे डी हमारा राइट आंसर होगा। क्यों, क्योंकि यहाँ पे हमें सिर्फ करंट एसेट्स, हमें टोटल एसेट्स लेनी और टोटल लाइबिलिटीज़, तो डी में क्या आपका टोटल एसेट और टोटल लाइबिलिटीज़, तो डी हो जाएगा राइट आंसर। देखिए सर ये, ये जो आपका क्वेश्चन है ना, यहाँ पे आप देख सकते हो ये D T plus B P G T female का जो एग्जाम हुआ था जुलाई दो हज़ार अठारह में, उसके अंदर आ रखा। तो सारे के सारे क्वेश्चन ये आपके किसी ना किसी एग्जाम में आ रखे हैं, तो इसलिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आप लोगों के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी one, a debit will cause the balance in liability account to. A debit will cause the balance in the liability account to. इस क्वेश्चन का मतलब क्या है कि भाई अगर हम जो लाइबिलिटी अकाउंट है, ठीक है, जो लाइबिलिटी है, अगर उसको हम क्या कर दें, डेबिट, डेबिट करेंगे, ठीक है, अगर लाइबिलिटी का बैलेंस डेबिट हो जाए तो उस केस में लाइबिलिटी अकाउंट मीन्स लाइबिलिटी हमारी क्या होगी, इंक्रीज होगी या फिर डिक्रीज होगी। तो देखिए जैसे जैसे लाइबिलिटी हमारी बढ़ती है तो हम उसको क्रेडिट करते हैं, और जैसे जैसे लाइबिलिटी हमारी घटेगी तो हम उसको क्या करेंगे, डेबिट। तो डेबिट करेंगे तो it means हमारी जो लाइबिलिटी है वो क्या हो जाएगी, डिक्रीज। तो ऑप्शन आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, option C, decrease. Next question है, ये भी आपका D triple S B P G T female जुलाई दो हज़ार अठारह के अंदर क्वेश्चन पूछ रखा है। नेक्स्ट आपका overhead, overhead cost is total of. तो जो ओवरहेड कॉस्ट है, ठीक है, ये कॉस्ट से आपके क्वेश्चन, क्योंकि कुछ क्वेश्चन मैंने कॉस्ट के भी इंक्लूड कर रखे हैं।
Overhead cost is the total of, overhead किसका टोटल है, ओवरहेड कॉस्ट है वो, उसके अंदर हमारा क्या क्या आता है, तो ऑल इनडायरेक्ट कॉस्ट, जितनी भी इनडायरेक्ट कॉस्ट है, चाहे आपका इनडायरेक्ट मटेरियल है, चाहे आपका इनडायरेक्ट लेबर है, चाहे आपका इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस है, तो सभी को मिला के हम इन सभी को एक तरह से जो जितने भी इनडायरेक्ट कॉस्ट है वे हमारे बेसिकली क्या कहलाती है, ओवरहेड कॉस्ट। ठीक है, तो ऑप्शन ए हो जाएगा आपका right answer, option A will be the right answer question number 32 का। नेक्स्ट है हमारा question number 33, a contra entry in the cash book would include. तो भाई कैश बुक के अंदर यहाँ पे चार ऑप्शन आपके गिवन है, <clears throat> तो चार ऑप्शन में से जो कॉन्ट्रा एंट्री है वो आपकी कौन सी होगी। तो कॉन्ट्रा एंट्री बेसिकली क्या होती है, जिसमें आपकी दोनों ही ट्रांजैक्शन या दोनों ही अकाउंट्स दोनों आपके क्या होंगे, कैश जिसमें इन्वॉल्व होगा, तो उसको बेसिकली हम क्या बोलते हैं, कॉन्ट्रा एंट्री बोलते हैं। तो ये क्वेश्चन भी आपका 2018 D T plus B P G T female के अंदर आ रखा है। तो मैंने अभी बताई दी आपको दोनों ही अकाउंट आपके कौन से इंक्लूड होंगे, कैश। तो देखिए यहाँ पे जो ऑप्शन बी है ये हो जाएगा आपका राइट आंसर है। Withdrawing cash from the bank account, भाई बैंक से आपने क्या निकाल लिया, कैश निकाल लिया, तो ये आपकी कौन सी एंट्री होगी, कॉन्ट्रा एंट्री होगी, क्योंकि बैंक से आपने कैश निकाला है तो दोनों ही जगह कैश का ही तो यूज हुआ ना, अभी बैंक में से भी कैश कम हुआ है और वहीं पे आपके पास कैश आया है, तो दोनों ही अकाउंट आपके एक तरह से कैश से रिलेटेड है, तो इसलिए ये कहलाएगी आपकी कॉन्ट्रा एंट्री। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है क्वेश्चन नंबर 34। तो 34 देखिए क्या बोलता है question number, which one among the following is not a subsidiary book in accounting. तो अकाउंटिंग के अंदर हमारी बहुत सारी सब्सिडरी बुक है, तो नीचे चार आपको ऑप्शन गिवन है, इसमें से आपको बताना है कि भाई कौन सी सब्सिडरी बुक नहीं है। तो कौन सी नहीं है, तो यहाँ पे राइट आंसर आपका क्या, सी, जर्नल बुक आपकी सब्सिडरी बुक नहीं है, क्योंकि जो ये आपकी बाकी की बुक गिवन है, कैश बुक है, सेल्स बुक है, सेल्स रिटर्न बुक है, ये जर्नल की ही क्या है, सब्सिडरी है, ये जर्नल की ही क्या है, सब्सिडरी है, तो इसलिए जर्नल बुक आपकी सब्सिडरी बुक नहीं है। लेकिन हम एक तरह से बोल सकते हैं कि जो लेजर है ना, लेजर में जो हम पोस्टिंग करते हैं, तो लेजर के लिए सब्सिडरी बुक आपकी जर्नल हो जाएगी। ठीक है, अगर क्वेश्चन यहाँ पे इस तरह से बनता तो फिर हमारा ये आंसर यहाँ पे हो सकता था, लेकिन अभी के लिए यहाँ पे ये सब्सिडरी बुक नहीं है। क्यों मैंने बताया, क्योंकि जर्नल ये जो बाकी की बुक है ये क्या है, सब्सिडरी बुक है। ठीक है, जनरल सब्सिडरी बुक नहीं है। नेक्स्ट है 35 क्वेश्चन, कॉस्ट से आपका ये क्वेश्चन, इम्प्यूटेड कॉस्ट is आ, तो भाई इम्प्यूटेड कॉस्ट है वो इसमें से कौन सी है। ठीक है, तो राइट आंसर है यहाँ पे नोशनल कॉस्ट है। तो नोशनल कॉस्ट को ही बेसिकली क्या कहा जाता है, इम्प्यूटेड कॉस्ट है। लेकिन अगर मैं आपको बताऊँ तो देखिए वैसे यहाँ पे इम्प्यूटेड कॉस्ट और नोशनल कॉस्ट में भी आपका डिफरेंस हल्का सा डिफरेंस है, लेकिन इस क्वेश्चन के अगर हम ऑप्शन की बात करते हैं तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग फिर हम, हमें इसका आंसर यही देना पड़ेगा।
Imputed cost का बेसिकली मतलब क्या है कि भी एक ऐसी कॉस्ट जिसमें जो आपकी एक्चुअल में नहीं हुई है। अगर आप सोचोगे मानोगे तो कॉस्ट है, लेकिन एक्चुअल में आउटफ्लो आपका नहीं हुआ, कैश आउटफ्लो नहीं हुआ, आपने कुछ एक्चुअल में खर्चा नहीं किया है, तो उसको हम बेसिकली क्या बोलते हैं, इम्प्यूटेड कॉस्ट या फिर नोशनल कॉस्ट बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आपका which of the following is treated as per the principle of nominal account. तो नॉमिनल अकाउंट का जो प्रिंसिपल है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे भाई कौन सा एक हम यहाँ पे आपका नॉमिनल अकाउंट ट्रीट किया जाएगा। तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, बैड डेट रिकवरी अकाउंट, ठीक है। ये हमारा कौन सा है, नॉमिनल अकाउंट है। और बाकी के जो हमारे तीन ऑप्शन है ये हमारा नॉमिनल अकाउंट नहीं है, ये आपके तीनों ही क्या है, यह है आपके पर्सनल अकाउंट, ठीक है। तो आपका ए हो जाएगा right answer question number thirty six का। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है operating cost is suitable for. तो भाई ऑपरेटिंग कॉस्ट है ये आपकी एक टेक्निक है, ठीक है, या मेथड है जिसका हम यूज करते हैं। कहाँ पे ऑपरेटिंग कॉस्टिंग की जाती है, कॉस्ट निकालते हैं हम ऑपरेटिंग जो मेथड है इसको यूज करके। तो यहाँ ये बेसिकली आपका ऑपरेटिंग कॉस्टिंग है सर्विस इंडस्ट्रीज के लिए, ठीक है। सर्विस इंडस्ट्रीज में ऑपरेटिंग कॉस्टिंग की जाती है, तो डी हो जाएगा आपका right answer. Question number thirty eight है cash sales will be recorded in. भी जो कैश सेल है उसको हम कहाँ पे रिकॉर्ड करते हैं, तो देखिए बिल्कुल गलती मत करना कि भी कैश सेल सोच के भी सेल है तो हम सेल्स बुक में जाएगा, नहीं, कैश है तो कैश बुक में जाएगा अगर कैश में सेल की है, ठीक है। अगर क्रेडिट सेल आपका होता तो भाई क्रेडिट सेल हमारी सेल्स बुक्स के अंदर जाएगी, लेकिन अगर कैश सेल है या फिर कैश परचेज है तो वो किसके अंदर आएगी, कैश बुक के अंदर। तो बी हो जाएगा आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है question number thirty nine, process costing is suitable for. तो भाई जो प्रोसेस कॉस्टिंग है वो कहाँ पे सूटेबल होगी, तो प्रोसेस कॉस्टिंग में बेसिकली वहाँ पे है जहाँ पे कोई प्रोडक्ट है उसको डिफरेंट डिफरेंट प्रोसेस से होकर गुजरना पड़ता है, तो फिर हम हर एक प्रोसेस पे क्या करते हैं, कॉस्ट निकालते हैं हर एक प्रोसेस की। तो process costing is suitable for oil refining firms में हमारी ये सूटेबल रहेगी, बी हो जाएगा राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर फोर्टी है, a customer returning the goods purchased on credit may inform the seller by sending. तो ये क्या बोलता है कि भाई एक कस्टमर है उसने क्या किया, रिटर्न कर, कर दिया किसको, गुड्स को, जो उसने गुड्स परचेज किया था उसको रिटर्न किया। May inform the seller by sending, तो वो सेलर के पास क्या भेजेगा, कौन सा नोट भेजेगा जिससे कि वो सेलर को इन्फॉर्मेशन देगा कि हाँ भाई मैंने जो गुड्स है उसको रिटर्न किया है। तो यहाँ पे अगर मैं बेसिकली बात करती हूँ जो कस्टमर है, कस्टमर को का नोट हमें बताना भी कस्टमर क्या नोट बनाएगा। तो कस्टमर ने यहाँ पे क्या किया, एक तरह से परचेज रिटर्न किया है। जब उसने परचेज किया होगा तब उसने सेलर को क्या किया था, तब उसने सेलर को किया था क्रेडिट, ठीक है, क्योंकि सेलर उसका क्या बन चुका था, क्रेडिटर बन चुका था। अभी उसने सामान खरीदा है तो अब सेलर को पैसे देने हैं, तो सेलर क्रेडिट हो चुका है।
अब एक क्रेडिटर बन चुका है, लेकिन अब उसने रिटर्न कर दिया। फॉर एग्जाम्पल दस हज़ार का सामान खरीदा था उसने, तो तब तो उसको दस हज़ार रुपये देने थे सेलर को, ले-, लेकिन एक हज़ार का सामान है ना, कुछ किसी भी वजह से डिफेक्टिव आपका निकला, डिफेक्टिव निकला तो उसने एक हज़ार वापस कर दिए सेलर को। तो एक हज़ार वापस करने का मतलब क्या है कि भाई अब वो सेलर को कितने रुपये देगा, नौ हज़ार देगा। तो पहले सेलर को उसने क्रेडिट कर रखा था दस हज़ार से, अब वो क्या करेगा भाई, एक साल एक हज़ार उसने वापस भेजे है तो सेलर को एक हज़ार से क्या कर देगा, डेबिट, कि भाई हाँ एक हज़ार अब आपको मुझे देने हैं, ठीक है, या फिर सेट ऑफ करके हम बोल देंगे भाई उसको सिर्फ नौ हज़ार रुपये देने हैं। तो यहाँ पे जो कस्टमर होगा वो कौन सा नोट प्रिपेयर करेगा सेलर को इन्फॉर्मेशन देने के लिए, डेबिट नोट, कि भाई आपको मैं एक हज़ार से डेबिट कर रहा हूँ, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा आपका डेबिट नोट। इसी केस में अगर मैं सेम बात करती हूँ, अगर सेलर की बात करती तो सेलर अब उसको कौन सा नोट भेजता, सेलर उसको बोलता क्रेडिट। क्यों? क्योंकि भाई सेलर को अब उसका एक हज़ार रुपया देना है, जो जितना माल उसने रिटर्न किया है, तो सेलर उसको भेजेगा क्रेडिट नोट। तो ये बात आपको याद रखनी है। नेक्स्ट है हमारा question number forty one, VAT stand for. तो भाई वेट किसके लिए स्टैंड है, वेट की फुल फॉर्म आपको बतानी है, तो ऑप्शन ए हो जाएगा right answer, value added tax हमारा क्या है, वेट स्टैंड, ठीक है, इस मीन्स इसकी फुल फॉर्म है। नेक्स्ट है forty two question, cost classification can be done in. तो भाई जो कॉस्ट का हम क्लासिफिकेशन करते हैं, अलग अलग तरह की कॉस्ट हम पढ़ते हैं, जैसे हमने वेरिएबल कॉस्ट है, फिक्स्ड कॉस्ट है, सेमी वेरिएबल कॉस्ट है, या फिर जैसे अभी हमने बात की थी इम्प्यूटेड कॉस्ट है, नोशनल कॉस्ट है, ठीक है, स्टैंडर्ड कॉस्ट है, और भी बहुत सारी कॉस्ट है, या फिर मटेरियल कॉस्ट है, लेबर कॉस्ट है, ओवरहेड कॉस्ट है। तो ये जो हमने क्लासिफिकेशन किया, जो मैंने अभी आपको बताया, मटेरियल है, ठीक है, लेबर कॉस्ट है, ओवरहेड है हमारी, उसके बाद जैसे कि इससे पहले मैंने आपको बताया था वेरिएबल है, सेमी वेरिएबल है, फिक्स्ड कॉस्ट है। तो ये जो क्लासिफिकेशन है इसको हम किस तरह से कर सकते हैं, तो यहाँ पे हमारे सेवरल वेज है कॉस्ट को क्लासिफिकेशन करने के। तो बेसिकली जैसे हम एलिमेंट के बेस पे कॉस्ट को क्या कर सकते हैं, क्लासीफाई कर सकते हैं, वेरिएबल के बेस पे क्या कर सकते हैं, कॉस्ट को क्लासीफाई कर सकते हैं, डिसीजन के बेस पे हम क्या कर सकते हैं, कॉस्ट को क्लासीफाई कर सकते हैं, ठीक है। इसी तरह से हमारा कंट्रोलेबल और कंट्रोले अनकंट्रोलेबल कॉस्ट हमारी होती है, तो वही कंट्रोल हमारा कंट्रोल है या फिर नहीं है, इस बेस पे भी हम क्या कर सकते हैं, कॉस्ट को क्लासीफाई कर सकते हैं। तो इसलिए यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, सेवरल वेज से हम क्या कर सकते हैं, जो कॉस्ट है उसका क्लासिफिकेशन कर सकते हैं। नेक्स्ट है forty three question, which of the following comes first in the accounting cycle. तो जो अकाउंटिंग साइकिल है उसमें सबसे पहले क्या आएगा, जब भी आप कोई भी बिजनेस स्टार्ट करते हो, जब भी ट्रांजैक्शन आपकी होगी तो भी उसमें जो हम अकाउंटिंग जो एक तरह से प्रोसेस भी हम यहाँ पे बोल सकते हैं, तो उसमें सबसे पहले हम क्या करते हैं, तो जो प्रोसेस है उसमें तो वो था हमारा क्या, आइडेंटिफिकेशन करना, फिर मेजरमेंट करना और फिर रिकॉर्ड करना। अब दो स्टेप यहाँ पे गिवन नहीं है ना, I am identification और मेजरमेंट, सीधा आर से गिवन है, ठीक है, सीधा आर से गिवन है, तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा क्या, recording in the subsidiary book. तो भी फर्स्ट स्टेप हमारा क्या हो जाएगा अकाउंटिंग साइकिल में कि भी सबसे पहले जो हमारी सब्सिडरी बुक है या जो हमारा जर्नल है उसके अंदर हम क्या करेंगे, जो भी ट्रांजेक्शन हुई है उसको रिकॉर्ड करेंगे। इसलिए मैं बार-बार आपको बोल रही हूँ कि अकाउंटिंग प्रोसेस का ये जो प्रोसेस के जो स्टेप है I M R C S A C, इसको ज़रूर याद करना क्योंकि यहाँ से काफ़ी क्वेश्चन बनते हैं और आसान इजी लैंग्वेज में आप इसको ऐसे याद रख सकते हो, मैं हूँ रेंचो, I am Rancho, शक, ठीक है, शक, क्या भाई आपको कोई शक है, नहीं तो आपको ऐसे भी याद हो जाएगा, चार पांच बार आप इसको ऐसे कहोगे ना I M R C S A C, तो ये आपकी क्या अकाउंटिंग जो है उसकी प्रोसेस है, ठीक है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा क्वेश्चन 43 का वो हो जाएगा ए, अकाउंटिंग साइकिल का जो फर्स्ट सबसे पहले अकाउंटिंग साइकिल में क्या आएगा, recording in subsidiary book. Next है 44 question, nominal accounts having debit balance represent. जो नॉमिनल अकाउंट है, भी कोई भी नॉमिनल अकाउंट है अगर उसका बैलेंस क्या है, डेबिट है, तो भी वह किसको यहाँ पे रिप्रेजेंट करता है, तो हमें पता है किसको करेगा, एक्सपेंसेस और लॉस को, क्योंकि नो नॉमिनल अकाउंट का फॉर्मूला यही है, debit all in debit all expenses and losses, credit all income and gain. यहाँ पे क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जा सकता है आपसे, a nominal account having credit balance, अगर यहाँ पे क्रेडिट बैलेंस होगा, क्या होगा, क्रेडिट बैलेंस, तो फिर हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, इनकम और गेन। लेकिन अब हमारे क्वेश्चन में गिवन है डेबिट बैलेंस, तो इसलिए आंसर क्या हो जाएगा, एक्सपेंसेस और लॉस। आपको कोई भी क्वेश्चन है उसको रटना नहीं, आपको समझ के करना, अगर समझ के करोगे तो फिर कैसी ऑप्शन दे दे आप आराम से कर लोगे, ठीक है। नेक्स्ट हमारा 45 question, costing refers to the technique and process of. भी कॉस्टिंग हमारा क्या है, एक टेक्निक है एंड प्रोसेस है किस चीज़ की, असर्टेनमेंट ऑफ द कॉस्ट. तो कॉस्टिंग से हम क्या करते हैं, जो कॉस्ट है उसकी उसको हम निकालते हैं, कॉस्ट का डिटर्मिनेशन हम करते हैं कि भी हमारी कोई भी प्रोडक्ट है उसकी कॉस्ट कितनी निकलेगी। तो राइट आंसर हमारा हो जाएगा option A. Question number 46 है, the process of transferring the transaction relating to the changes in a particular item at one place in the form of an account is called. देखिए वही बात घुमा फिरा के आपसे पूछी जा रही है, तो इसमें भी इन्होंने क्या कहा, process of transferring the transaction, transaction को ट्रांसफर करने की process relating to changes in a particular item at a one place. भी जो आपके पर्टिकुलर आइटम है जो एक नेचर के है उनको एक प्लेस पर रिकॉर्ड करना, ट्रांसफ़र करना किसी अकाउंट में, ठीक है, अकाउंट के फॉर्म में हम क्या करते हैं, ट्रांसफ़र करते हैं एक नेचर की जो आपकी ट्रांजैक्शन है उसको एक जगह, कैसे, फॉर एग्जांपल परचेज से रिलेटेड जितनी भी ट्रांजैक्शन हुई है वो हमने एक परचेज अकाउंट बनाया और उसमें ट्रांसफ़र कर दी परचेज से रिलेटेड, ऐसे ही सेल्स से रिलेटेड सेल्स अकाउंट में गई। तो ये प्रोसेस बेसिकली क्या कहलाती है, तो हम सभी को पता है ये क्या कहलाएगी, पोस्टिंग। देखिए पोस्टिंग से रिलेटेड अभी इसी वीडियो में ना तीन क्वेश्चन आ चुके हैं, सिर्फ यहाँ पे जो क्वेश्चन की लैंग्वेज है ना उसको घुमाया है और आपका आंसर आपका सेम है, तो इसलिए आपके जो कॉन्सेप्ट है वे स्ट्रॉन्ग होने बहुत ज़रूरी है। अगर आप कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करोगे, जब कॉन्सेप्ट स्ट्रॉन्ग होंगे तभी आप कोई भी एग्जाम उसको निकाल सकते हो। नेक्स्ट है question number 47, cost accounting was developed because of. Cost accounting है ये, इसका डेवलपमेंट क्यों हुआ है? पहले अगर बहुत पहले टाइम की बात करें तो पहले कॉस्ट अकाउंटिंग एक तरह से नहीं था, या कॉस्ट अकाउंटिंग पे इतना ध्यान नहीं दिया जाता था जितना आज के टाइम में है। पहले जो आपकी फाइनेंशियल अकाउंटिंग थी या फिर मैनेजमेंट अकाउंटिंग थी, इन्हीं पर ज़्यादा फोकस रहता था। लेकिन आज के टाइम में जो कॉस्ट अकाउंटिंग है इस पर भी बहुत ध्यान दिया जाने लगा। तो क्यों, किस वजह से, यहाँ पे रीजन क्या है, because of the limitation of the financial accounting, जो फाइनेंशियल अकाउंटिंग की लिमिटेशन की वजह से, ठीक है। तो लिमिटेशन एक तरह से फाइनेंशियल अकाउंटिंग की हम कैसे बोल सकते हैं, जब हम फाइनेंशियल अकाउंटिंग करते हैं तो फाइनेंशियल अकाउंटिंग का मतलब क्या है कि जो अभी हमने जैसे अकाउंटिंग की प्रोसेस की, यहाँ से तो हमें सिर्फ ये पता चलता है कि भाई हमारी जो बैलेंस शीट का, पी एंड एल अकाउंट का, बैलेंस शीट से हमें क्या पता चलेगा फाइनेंशियल पोजीशन का, पी एंड एल अकाउंट से हमें क्या पता चलेगा अभी प्रॉफिट और लॉस का। लेकिन जो एक प्रोडक्ट है, जो एक कंपनी, एक बिजनेस एक प्रोडक्ट प्रोड्यूस करता है, उसकी कॉस्ट क्या होगी, क्या वो हमें बैलेंस शीट से पता चल जाएगी, पी एंड एल अकाउंट से पता चल जाएगी, ठीक है। और जब तक हमें कॉस्ट नहीं पता होगी तो कहीं ना कहीं जो प्राइस फिक्स करने में, जो सेलिंग प्राइस है वो फिक्स करने में भी हमें प्रॉब्लम होगी। या फिर अगर हम कोशिश करना चाहिए कि भी जो कॉस्ट है उसको कम करें, तो उसको कॉस्ट को भी तभी कम कर सकते हैं जब हमें कॉस्ट का पता होगा। और कॉस्ट हमें किसकी हेल्प से पता चलेगी, कॉस्ट अकाउंटिंग की हेल्प से। तो कहीं ना कहीं कॉस्ट अकाउंटिंग डेवलप्ड हुई क्योंकि भाई फाइनेंशियल अकाउंटिंग में हमारे पास ये फैसिलिटी नहीं थी कि भी हम किसी प्रोडक्ट की कॉस्ट है उसको हम निकाल सके। तो एक तरह से limitation of the financial accounting हम बोल सकते हैं, cost accounting was developed. Next question number 48, the closing balance, the closing balance of trade creditors can be obtained from. तो भाई ट्रेड क्रेडिटर्स का जो क्लोजिंग बैलेंस है वो कौन से अकाउंट से हमें पता चलेगा, तो भाई ट्रेड क्रेडिटर अकाउंट्स जब हम बनाएंगे तभी हमें क्या पता चलेगा कि भाई ट्रेड क्रेडिटर्स का जो क्लोजिंग बैलेंस है वो कितना है। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका डी। क्वेश्चन नंबर 49 है, multiple costing is a technique by using two और more costing method for ascertainment of a cost by, कि भाई जब हम क्या करते हैं कॉस्ट निकालने के लिए दो या दो से ज़्यादा कॉस्टिंग मेथड्स का यूज करते हैं तो उसको बेसिकली क्या कहा जाता है, मल्टीपल कॉस्टिंग। और ये हम कहाँ पे यूज करेंगे, जो हमारी within the same firm, same firm के अंदर हम क्या कर सकते हैं कि भी जो कॉस्ट है उसके निकालने के दो या दो से ज़्यादा मेथड्स है उनका यूज करके देख सकते हैं और फिर देख सकते हैं भी कौन सा मेथड हमारे लिए सूटेबल रहेगा। तो इसलिए राइट आंसर हो जाएगा the same firm, ठीक है। नेक्स्ट आपका और जो कि आपका last question, outstanding expenses account is, जो आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस है ये आपका कौन सा अकाउंट है, तो ये आपका है, बताइए कमेंट सेक्शन में, ये है आपका पर्सनल अकाउंट, ठीक है, क्योंकि आउटस्टैंडिंग वर्ड लग चुका है। जब भी आपको किसी भी एक्सपेंसेस या फिर इनकम के साथ ये वर्ड दिखे, आउटस्टैंडिंग है, अ, प्री-, प्रीपेड है, ठीक है, इसी के साथ ही आपका और ये आपके बेसिकली चार वर्ड मैंने आपको बताए थे, एडवांस, प्रीपेड, आउटस्टैंडिंग और एक आपका अनअर्न करके आएगा, ठीक है। तो इस तरह से अगर आपको ये वर्ड देखने को मिलते हैं तो वह आपका कौन सा अकाउंट हो जाएगा, पर्सनल अकाउंट हो जाएगा। अगर इसके साथ आउटस्टैंडिंग वर्ड नहीं होता, किसके साथ, एक्सपेंसेस के साथ, अगर आउटस्टैंडिंग वर्ड आपका नहीं रहता तो फिर आपका ये कौन सा अकाउंट बन जाता, नॉमिनल अकाउंट। और इसी के साथ ही अगर आपको ऑप्शन में यहाँ पे रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल अकाउंट भी गिवन होता, ठीक है, रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल अकाउंट और पर्सनल अकाउंट भी आपका गिवन है, दो ऑप्शन गिवन है, एक ऑप्शन में आपका रिप्रेजेंटेटिव है, एक में पर्सनल अकाउंट है, तो तब आपको यहाँ पे जो आंसर टिक करना होगा रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल अकाउंट टिक करना होगा। और अगर आपका रिप्रेजेंटेटिव नहीं गिवन है तो तब आप पर्सनल अकाउंट टिक कर सकते हो। जैसे कि आप इस क्वेश्चन में देख सकते हो यहाँ पे सिर्फ पर्सनल अकाउंट गिवन है, तो इसका राइट आंसर हम क्या देंगे, पर्सनल अकाउंट। तो ये बिल्कुल छोटी छोटी मगर मोटी बातें हैं जो कि आपको ध्यान में रखनी है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका आंसर सी, ठीक है। तो ये था आज के वीडियो में 25 क्वेश्चन हमने किए और नेक्स्ट वीडियो में फिर से हम 25 क्वेश्चन करेंगे। तो इसी तरह से ये mcq सीरीज आपकी चलती रहेगी। तो आप लोगों का साथ मुझे चाहिए, आप लोगों का सहयोग चाहिए, तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को जितना हो सके उतना pgt commerce जो स्टूडेंट है उनके साथ शेयर कीजिए। और किसी भी तरह से वीडियो चाहते हो तो वह भी आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और जो कि हमारी नेक्स्ट mcq सीरीज रहेगी विद 25 क्वेश्चन। तो वीडियो को लाइक कीजिए। All the best, thank you.